नमस्कार मित्र, हम अजय कुमार शर्मा यूट्यूब चैनल पर आपको कूटकरण तथा अकूटकरण के विषय में पढ़ाने चल रहे हैं। कोडिंग एंड डिकोडिंग जो रीजनिंग है, ये सभी कंपटीशन परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, जो एसएससी, ग्रुप डी, रेलवे इत्यादि सभी में पूछे जाते हैं, ठीक है। यूपीएसआई यानी जितने भी कंपटीशन के परीक्षाएं होंगे आपको कोडिंग एंड डिकोडिंग से क्वेश्चन मिलते हैं। तो आइए हम पहला क्वेश्चन आपको बता रहे हैं। किसी सांकेतिक भाषा में C A R O C A R E को, ठीक है, बी जेड क्यू डी लिखा जाता है, तो उसी भाषा में L E M O N को क्या लिखेंगे? तो हमारा पहला ऑप्शन है जी डी ई डी ओ, ठीक है, और बी ऑप्शन है जी डी डी एम ओ, ठीक, और तीसरा है O V N L M, और चौथा ऑप्शन है के डी एल एन एम, ठीक है। तो हम इसको सॉल्व कर, करेंगे तभी हम जानेंगे, मतलब जिनको भाई सॉल्व करने आता तो ठीक है, जिन बच्चों को या जिन छात्रों को चाहे किसी भी महारथी को नहीं सॉल्व करने आता है तो तो अंदाजी मार के चले आते हैं, तो उनका क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो इसी कारण हम सहज तरीके में आपको सॉल्व करके बता रहे हैं, ठीक है। और आइए हम सॉल्व करके दिखा रहे हैं, ठीक है। आइए इसमें आपके क्वेश्चन में ये दिया है सी ए आर ई को बी जेड क्यू डी लिखा जाता है, तो उसी प्रकार ये कैसे लिखा जाता है पहले देख लीजिएगा, हम समझाएं आपको। यहाँ उल्टा चला है, बी के बाद पड़ा है सी, ठीक है, जेड के बाद ए, क्यू के बाद आर, डी के बाद ई, ठीक, यानी इस तरफ से चलेगा तो माइनस वन के तरफ चलेगा, ठीक है, ये माइनस वन, ठीक, ऐसे माइनस वन वन चलते रहा है। तो आपको उसी प्रकार ये जो आपका क्वेश्चन में दिया है एल ई एम ओ एन को क्या लिखेंगे, यहाँ चलिए उसको लिखे हैं हम, देख लीजिए। आइए L E M O N को कैसे लिखे हैं, जैसे मान लीजिए के यहाँ माइनस एक चला है ना इधर से, तो के के बाद क्या पड़ता है, जे के एल पड़ता है, ठीक है, यहाँ पड़ा है आपका। डी के बाद ए बी सी, डी के बाद ई पड़ता है, ठीक है, और आइए एल के बाद एम पड़ता है, ठीक है, एन के बाद ओ पड़ता है, एम के बाद एन पड़ता है। तो आपका अगर ये आंसर जो चार दिए हैं उसमें से ऑप्शन अगर ये सही ए है तो समझ लीजिए वो क्वेश्चन सही है। तो मिलाइए इसको के डी एल एन एम, यानी आइए ऑप्शन पर यहाँ देखिए टिक लगा दिए हैं आपको, पहले ही लगा के समझाए हैं, के डी एल एन एम, ठीक है, ये आपका आंसर यहाँ सही हुआ, ठीक। अब आइए अब दूसरा क्वेश्चन आपको समझा रहे हैं।
ये कोडिंग डिकोडिंग का दूसरा। तो आइए दूसरा क्वेश्चन हम देखते हैं। किसी निश्चित सांकेतिक भाषा में R U P A L I को Q U Q V O B K J Q V O B K J लिखा जाता है तो उसी भाषा में आर आई टी ए को क्या लिखेंगे? तो आइए हम यहाँ सॉल्व किए आपको समझा रहे हैं। यहाँ आपका चार ऑप्शन दिया है, लेकिन आपके ऑप्शन से ही सॉल्व करिए हैं, ठीक है। यहाँ देखिए R U P A L I को हम Q V O B K J, तो कैसे आया इसको समझ लीजिए। क्यू के बाद आपका क्या पड़ता है, क्यू के बाद आर पड़ता है, पी क्यू आर होता है ना, क्यू आर, यानी ये माइनस चला इधर से प्लस चलेगा, यानी यहाँ क्यू के बाद आर और यू के बाद भी पड़ रहा है, यानी ये एक माइनस एक प्लस एक माइनस एक प्लस, यानी एक तरफ इधर से गिनता जा रहा है, एक बस इधर से गिनता जा रहा है, यानी क्यू आर, ठीक है, यू वी, ठीक है, O M N O P, ठीक है, A B K L I J, यानी प्लस एक प्लस माइनस ऐसे चल रहा है। तो आपका आंसर भी ये कह रहा है, इसको क्या लिखेंगे, आर आई टी ए को, तो आप प्लस ए पर क्या है, प्लस माइनस होगा, तो उधर से जो है कि अब इसको रखिए, यहाँ रखे हैं, देखिए सॉल्व किए हैं हम, ठीक। आर आई टी ए को क्यू, ठीक है, यानी क्यू के बाद आर पड़ता है ना, माइनस एक चलेगा फिर प्लस एक चलेगा, ऐसे ही है इसका। तो Q R I J S T A V A B, ठीक है, ऐसे मिलेगा आपको। तो यानी प्लस एक प्लस माइनस एक प्लस एक फिर माइनस एक, ऐसे चल घट घट बढ़ रहा है, मानो पहले प्लस माइनस हो रहा है, उसके बाद प्लस हो रहा है, फिर माइनस हो रहा है, फिर प्लस हो रहा है, तो ऐसे प्रक्रिया चल रही है। तो ये देख लीजिए हमारा क्यू जे एस बी कहीं ऑप्शन में आपका है, यहाँ देख लीजिए क्यू जे एस बी, ये आपका ऑप्शन में सही है, ठीक है, ये आपका दूसरा क्वेश्चन का आंसर सही हुआ। इसी तरह से कभी दो घटता है, कभी तीन घटता है, कभी प्लस माइनस पे, कभी चार, कभी तीन, ऐसे बैठता है। तो पहले आपका क्वेश्चन जो पहले शुरू में पढ़ लेना चाहिए, इसका मतलब ये है कि आप पहले उसको पढ़ लीजिए और उसको सॉल्व कैसे किया है उसी अनुसार से इसको सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। आसान समझ में आया? अगर नहीं समझ में आ रहा है तो कमेंट के कमेंट कर दीजिए कर दीजिएगा, हम फिर आपको समझाएंगे। लेकिन इससे बेहतर, इसे समझ लीजिए बहुत आसान तरीके से है, इसको आप समझ गए होंगे। आइए तीसरा क्वेश्चन आपका है, किसी सांकेतिक में, ठीक है, छः पाँच नौ का अर्थ अच्छी तरह हरी पत्ती और नौ तीन पाँच का अर्थ, ठीक है, सुंदर हरी पत्ती हो तो उसी संकेत में सुंदर को क्या लिखेंगे। तो आइए किसी सांकेतिक भाषा में छः पाँच नौ का अर्थ अच्छी हरी पत्ती और नौ तीन पाँच का अर्थ सुंदर हरी पत्ती हो तो उसी सांकेतिक भाषा में हम उसे क्या लिखेंगे? तो आपका ऑप्शन में पहले में चार दिया है, दूसरे में पाँच दिया है, तीसरे में सात दिया है और डी में आपका तीन दिया है। तो हम इसको सॉल्व करके बताएंगे। जैसे हम अंदाजी मार देते हैं तो गलत हो जाता है, पहले इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब सॉल्व करके आपको हम समझाएंगे। आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो आइए हम तीसरा क्वेश्चन आपको बता रहे हैं। ये हमारा तीसरा क्वेश्चन है। किसी संकेत में हम छः पाँच नौ का अर्थ अच्छी हरी पत्ती और नौ तीन पाँच का अर्थ सुंदर हरी पत्ती हो तो उसी संकेत को क्या लिखेंगे? पहले में आपका चार, दूसरे में आपका पाँच, तीसरे में आपका सात और डी में आपका तीन। तो आइए हम सॉल्व करते हैं, उसके बाद हम आंसर पर जाएंगे, ठीक है। तो हमारा तीसरा क्वेश्चन था, किसी संकेत में आपने पढ़ा है छः पाँच नौ का अर्थ हरी अच्छी हरी पत्ती तथा नौ तीन पाँच का अर्थ सुंदर हरी पत्ती है, तो उसी प्रकार संकेत हम आइए हम आपको सॉल्व किए हैं, देख रहे हैं। अच्छी हरी पत्ती यानी अच्छी हरी पत्ती, तीन पार्ट तीन वाक्य है ना, अच्छी हरी पत्ती। तो इसी कारण हम जो है कि जब तीन आपको तीन इसमें मिले हैं, जैसे एक देखिए यहाँ छः पाँच नौ यानी छः हो जाएगा आपका अच्छी हरी, पाँच हो जाएगा नीचे, पहले अच्छी हरी पत्ती लिख लेते हैं, उसके नीचे यही कोड हम नीचे रख लेंगे छः पाँच नौ, यानी वैसे ही क्लियर हो जाएगा कि आपका जो है कि देख लीजिए अच्छी के नीचे छः हो जाएगा और हरी के नीचे पाँच हो जाएगा, पत्ती के नीचे नौ हो जाएगा। तो इसमें क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, सुंदर हरी पत्ती हो तो उसी संकेत में क्या है, सुंदर हरी पत्ती, हरी को पूछ रहा है, ठीक है, इसमें हरी को पूछ रहा है, ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, ये हरी को पूछ रहा है। तो हरी में क्या है, तीन है, ये आप कहीं तीन अगर ऑप्शन में है तो उसको लगाइए, नहीं ये वाला तीन आपका सही है, ठीक। इसी तरह आइए अब चौथा क्वेश्चन आपको बता, तो आइए हम चौथा क्वेश्चन आपको बताने चल रहे हैं। तो लीजिए चौथा क्वेश्चन आपका, किसी सांकेतिक भाषा में R A J R A N J A N को कोड में चार तीन दो पाँच तीन दो तथा S A N O J को सात तीन दो आठ पाँच है तो N A N O R J A S को क्या लिखेंगे? तो आपका ये ऑप्शन है, तो मैं ऑप्शन से नहीं पहले आपको सॉल्व करके बताऊंगा, फिर सॉल्व करने के बाद ही हम कुछ, ठीक है। चलिए तो इसके पहले हम क्या करते हैं, तो सॉल्व करने का सबसे आसान तरीका है, क्योंकि पहले हम उसको लिख लेते हैं जो हमारा यहाँ दिया है आर ए एन जे, इसको पहले यहाँ लिखेंगे और इसको इसी के नीचे, ये जो अंक दिया है आपको उसी के नीचे ये अंक लिख लेंगे। देखिए लिखे हैं हम, ठीक। जैसे R A N J A N Ranjan लिखा है ना, तो हमको ये सेंटेंस में लेना देना नहीं, हमको लिखने से मतलब है, हमको सॉल्व करने से मतलब है। देखिए आर ए एन जे लिखा है चार तीन दो पाँच तीन दो, यहाँ देखिए चार तीन दो पाँच तीन दो, ये उसको नीचे उतार दिए हैं और ए दे रहा है आप, आपके क्वेश्चन में दिया है S A N O J Sanoj दिया है, उसी के नीचे इसको रखेंगे। यहाँ देखिए S A N O J लिखे हैं ना, रख दिए। अब हमको ढूंढना है, अब ढूंढने में आसान हो जाएंगे क्योंकि एस के नीचे क्या रखना चाहिए हमको, यहाँ देखिए एस के नीचे सेवन रखना चाहिए तो ये रख लिए हैं। ए के नीचे तीन रखना चाहिए, रख लिए हैं, ठीक है। जे के नीचे आपको क्या है, यहाँ जे के नीचे पाँच है तो यहाँ पाँच रख लिए हैं, ठीक है। अब यहाँ देखिए आर के नीचे क्या है, कहीं आर है इसमें, हाँ चार, चार रखे हैं। ओ के नीचे क्या है, ओ के नीचे एट है तो यहाँ रख एट रखे हैं। एन के नीचे क्या है, सेवन, टू है, एन के नीचे यहाँ टू है, टू रख लिए हैं। तो अगर आपके ऑप्शन में ए वाला कहीं दिखता है दो आठ चार पाँच तीन सात, रखिए कहीं दो आठ चार, दो आठ चार पाँच तीन सात, यानी ये आपका पी वाला क्वेश्चन सही होगा, ठीक, ये आपका सही हुआ। इसी तरह से रीजनिंग चलता रहता है, कभी कोडिंग डिकोडिंग यही है, कभी उसके वर्णमाला दे देंगे तो कभी अंक दे देगा, कभी अंक दे देगा तो कभी वर्णमाला दे देगा, देखा कभी वर्ड सेटिंग पे एक अक्षर पीछे तो एक अक्षर नीचे या ऊपर नीचे, इसी तरह से सेट होते रहते हैं। ये आपका रीजनिंग का पोर्शन है, ठीक है, और इसको पढ़िए। धन्यवाद।